जी नमस्ते मेरा नाम विराज नायक है और आनन्द is my pen name मैं एक गजल सुनाता हूँ और उसका मतला है कि जमी के पास आखिर आसमान कहा है कि जमी के पास भी आखिर आसमान कहा है बगवान हम सब पर तो महरबान कहा है कि जमी के पास भी आखिर आसमान कहा है बगवान हम सब पर तो महरबान कहा है और शेर है कि मेरे साथ मेरी तनहाई भी रहती है यहाँ मेरे साथ मेरी तनहाई भी रहती है यहां ये मेरे अकेले का तो मकान कहा है ये मेरे अकेले का तो मकान कहा है तुमने कहा कुछ और मैंने समझा कुछ तुमने कहा कुछ और मैंने समझा कुछ हमारे बीच वो पहले वाली जबान कहा है हमारे बीच वो पहले वाली जबान कहा है जिसने कभी अपने अंदर डूढा ही नहीं जिसने कभी अपने अंदर डूढा ही नहीं वही फिर पूछते हैं कि भगवान कहा है वही फिर पूछते हैं कि भगवान कहा है एक और मतला और कुछ शेर पेश है कि ये रिष्टे में खड़ी नई दीवार कौन करे ये रिष्टे में खड़ी नई दीवार कौन करे फर्याद आपसे बार-बार कौन करे ये रिष्टे में खड़ी नई दीवार कौन करे फरियाद आप से बार-बार कौन करे एक जैसी गलती लगातार कौन करे खुद ही बरबाद अपना घरबार कौन करे और एक शेर है कि एहसान होगा कि एक ही बार में मार दो मुझे अहसान होगा कि एक ही बार में मार दो मुझे यू मुझको बार-बार बीमार कौन करे यू मुझको बार-बार बीमार कौन करे इस तरह तो रिश्वटाबर कौन करे इस तरह तो रिष्टावर करार कौन करे और एक शेर है कि अपनी गल्ती पर तुरंत माफी मांग लेना अपनी गल्ती पर तुरंत माफी मांग लेना ये फिर से एक नया दुश्मन तयार कौन करे ये फिर से ये फिर से एक नया दुश्मन तयार कौन करे इस जहान में सैंकडो लोग है लेकिन कि इस जहान में सैंकडो लोग है लेकिन खुदा के अलावा मेरा इंतजार कौन करे खुदा के अलावा मेरा इंतजार कौन करे एक और मतला और कुछ शेर है कि तमन्ना है कि एक दिन तु मेरे संग हो जाए तमन्ना है कि एक दिन तू मेरे संग हो जाए ये देखकर मुझे देखने वाले दंग हो जाए तमन्ना है कि एक दिन तू मेरे संग हो जाए ये देखकर मुझे देखने वाले दंग हो जाए तेरे सिर्फ और सिर्फ एक इशारे पर तो कि तेरे सिर्फ और सिर्फ एक इशारे पर तो मेरे सारे रकीबों से एलाने जंग हो जाए कि मेरे सारे रकीबों से एलाने जंग हो जाए और एक शेर है कि जमाने बर से लड़कर आज पाया है तुझको कि जमाने बर से लड़कर आज पाया है तुझको मेरे हाथ से तेरे माथे पर लाल रंग हो जाए कि मेरे हाथ से तेरे माथे पर लाल रंग हो जाए और खुशी के इस बहतरीन मौके पर आनंद खुशी के इस बहतरीन मौके पर आनंद आस्मान में उसके नाम की एक पतंग हो जाए और एक आखरी आखरी एक शेर और कुछ कि दुनिया में कहां कोई काम बुरा है दुनिया में कहां कोई काम बुरा है मगर सबसे ज्यादा आराम बुरा है दुनिया में कहां कोई काम बुरा है मगर सबसे ज्यादा आराम बुरा है देखा है खुद को बरबाद होते हुए असली मजा तो महफिल में है यारो कि असली मजा तो महफिल में है यारो परना अकेले अकेले तो हर जाम बुरा है परना अकेले अकेले तो हर जाम बुरा है और तुम चाहो तो पूजा रावन की करो और तुम चाहो तो पूजा रावन की करो मगर ये ना कहना की श्री राम मुरा है शुक्रिया